ऐसा क्या हुआ जो Reserve Bank of India को देश के इन तीन बड़े बैंकों पर लगाना पड़ गया करोडों का जुर्माना? Banking और Financial Sector के Regulator RBI ने देश के तीन बड़े बैंक, Jammu and Kashmir Bank, Bank of Maharashtra और Axis Bank पर भारी Penalty लगाई है और RBI ने ये बड़ा action नियमों के उलंगन करने और Credit Card Rules के violation करने पर लगाई RBI ने Jammu and Kashmir Bank पर 2.5 करोड रुपे का जुर्माना कुछ instructions follow ना करने पर लगाया है वही Bank of Maharashtra पर 1.45 करोड रुपे का जुर्माना लगाया है वही Axis Bank पर 30 लाग का जुर्माना लगाया गया है और इसका कारण बैंक ने Credit Card Deuce के लेट payment के लिए कुछ accounts में भारी fee लगाई थी हालकि customers ने दूसरे medium से बताई गई तारीक तक payment कर दी थी ये पहली बार नहीं है जब Axis Bank पर penalty लगी है इससे पहले भी Axis Bank पर penalty लग चुकी है जो पिछले साल 2022 के एप्रिल में लगाई गई थी RBI ने KYC यनिकी no your customer के guidelines के violation के साथ साथ saving banks account में minimum balance maintain ना रखवाने पर और दूसरे उलंगनों के लिए Axis Bank पर पूरे 93 lakhs का जुर्माना लगाया था लेकिन क्या इस penalty से इन बैंकों की customers पर असर पड़ेगा तो इस सवाल पर RBI ने कहा कि जुर्माना regulatory compliance में कम्यों पर based है इस फैसले से customers पर कोई भी असर नहीं होगा उनकी services पहली की तरह ही जारी रहेगी